तो देखिए आप मेरा रिजल्ट देख सकते हैं मैंने इसे वाश कर लिया है कितना हमारा स्कीन क्लियर चमकदार लग रहा है बीना पैसे खर्च किए फेसियल जैसा निकार आपके घर पे होगा कैसे आप सभी लोग विल्कम पैक टू मैं चैनल मिश्टी स्कीन केर एंड व्यूटी टीप्स तो आज मैं शेयर करने वाई हूं आप से एक होम रेमेडी जो कि यह हमारा फेस पैक यह उपटन की तरह भी वर्क करता है यह बहुत ही अच्छा फेस पैक है तो फेस पैक बनाने स पहले मैं आप से छोटी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि मैं चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और बेल एकन को प्रेस करना ना भूले तो चलिए स्टार्ट करते हैं फेस पैक बनाना तो देखिए इसके लिए हमें चाहिए फोर इंगिडियंस जो हम दूसरा है हमारा हल्दी यानि टर्मेरिक टर्मेरिक में होते हैं एंटि सैप्टिक गून और एंटि बेक्टेरियल गून होते हैं जो हमारे स्कीन के लिए बहुत ही बेनेफीसल है तीसरा है हमारा मिल्क मिल्क हमारे फेस को सुंदर बनाता है चमकदार बनाता है इसकीन को हा रखता है तो चलिए हम बनाते है अपना फेस पैक इतन भी आप बोल सकते हो इसे इस पैक को रेड़ी करने के लिए आपको चाहिए एक खाली बॉल जो मैंने ले लिया है आपको इसमें एड करो पहले सैंडल वुड पॉडर जितना आपको चाहिए मैं एड करी वन टीस्पून डाल रही हो और इसको मिक्स करने के लिए अच्छी तरीका से मैं रोज वाटर यूज करूँगी अब इसको मिक्स करेंगे अच्छे से देखिए हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है ताकि एक पेस्ट बन के रेडियो हो जाए तो आप इसमें संडेल वुड पॉडर देखिए मैंने और एट किया है यह हमारा फेस पैक बनके रेडियो हो चुका है तो चलिए मैं इसे अपलाय करके अपने हैंड पे देखाऊंगे आपको किसका क्या रिजल्ट मिलता है आपको वह भी मेकप बरस से या कॉटन के हैप से अपने फेस पे अपलाय कर सकते हो 10 मिय के लिए इसको रहने दीजिए उसके बाद नौर्मल वाटर से वास कर लीजिए फिर आप अपने स्कीन पे रिजल्ट देख सकते हो आप इसको वीक में दो बार यूज कर सकते हो टू टाइम्स यह बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगा यह उप्टन की तरह वर्क करेगा तो दूकल ड्राय हो चुका के लिए रहने दिया था ड्राय होने के लिए अब मैं इस नौर्मल वाटर से वास करके आपको इसका रिजल्ट दिखाऊंगी देखिए अप मेरे रिजल्ट देख सकते हैं मैंने इसको वास कर लिया है कितना हमारा स्कीन छमकदार लग रहा है ब क्योंकि फ्री अफ कॉश्ट है तो बस आज के लिए इतना ही थैंक्स फूर वाचिंग होके बाई